Okay, hello everyone, welcome to my class. आज हम chemistry class 10th periodic classification of element का टॉपिक स्टडी करेंगे, modern Periodic table या जिसको हम long form of periodic table भी कहते हैं। प्रीवियस क्लासेस में हमने देखा कि जब हम एलिमेंट्स को क्लासिफाई कर रहे थे तो बहुत सारे साइंटिस्ट ने बहुत सारे अटेम्प्ट करे, जैसे कि डॉबिनियर आए, न्यूलैंड्स आए, मेंडलीफ आए। इन्होंने एलिमेंट्स को क्लासिफाई किया on the basis of atomic mass और कहीं ना कहीं ये इनको सक्सेस नहीं मिली, इनमें बहुत सारी लिमिटेशंस देखी गई इनकी क्लासिफिकेशन में। उसके बाद 1913 में साइंटिस्ट आए moseley. moseley ने कहा कि अब हम एलिमेंट्स को क्लासिफाई करेंगे लेकिन हम फंडामेंटल प्रॉपर्टी को चेंज कर देंगे। अब हम एटॉमिक मास की जगह हम क्या यूज करेंगे, एटॉमिक नंबर यूज करेंगे। यानी कि अब हम एलिमेंट्स को क्लासिफाई करेंगे on the basis of atomic number. और एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर क्या होता है? नंबर ऑफ प्रोटॉन के इक्वल होता है, या फिर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स किसके इक्वल होते हैं? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के इक्वल होते हैं। और हम जानते हैं कि कोई भी एलिमेंट जो होता है, जो भी एलिमेंट्स होते हैं उनके फिक्स्ड एटॉमिक नंबर्स होते हैं। कोई भी दो एलिमेंट्स ऐसे नहीं है जिनके सेम एटॉमिक नंबर है। हर एलिमेंट का फिक्स्ड एटॉमिक नंबर है। कोई भी दो एलिमेंट्स का सेम एटॉमिक नंबर कभी भी नहीं होता। इसलिए इन्होंने moseley ने क्या करा, एक लॉ बनाया कि हम एलिमेंट्स को किसमें क्लासिफाई करेंगे, on the basis of atomic number, increasing atomic number. ठीक है, तो इसी लॉ को यूज करते हुए बोहर्स ने modern Periodic table कंस्ट्रक्ट किया, जिसमें उन्होंने ये लॉ यूज किया कि अगर हम एलिमेंट्स को हॉरिजॉन्टल रोज में, हॉरिजॉन्टल रोज क्या होती है, पीरियड्स, ठीक है, यानी अगर हम एलिमेंट्स को हॉरिजॉन्टल रोज में इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर में लगाएं, ठीक है, तो क्या होगा, एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद जो भी एलिमेंट्स एक सेम कॉलम में आएंगे, एक सेम ग्रुप में आएंगे, उनकी प्रॉपर्टीज क्या होगी, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी, सेम होगी। ये था हमारा modern Periodic table. तो इसको हम यहाँ पर देखते हैं। हमारा modern Periodic table कुछ इस तरीके का होता है। ठीक है, अब आप देख सकते हैं कि modern Periodic table में जो वर्टिकल कॉलम्स हैं, ये वर्टिकल कॉलम्स हैं कुछ इस तरीके से 18 वर्टिकल कॉलम्स हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, ग्रुप्स कहते हैं। तो modern Periodic table के अंदर कितने ग्रुप्स होते हैं, 18 ग्रुप्स हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है, जिनको हम वर्टिकल कॉलम्स कहते हैं। और इसके अंदर 7 हॉरिजॉन्टल रोज होती हैं, 1 2 3 4 5 6 7, और इन हॉरिजॉन्टल रोज को हम क्या कहते हैं, पीरियड्स कहते हैं। तो modern Periodic table के अंदर 7 पीरियड्स हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, और modern Periodic table किसके ऊपर बेस्ड होता है, एटॉमिक नंबर के ऊपर बेस्ड होता है कि जब हम एलिमेंट्स को increasing order of atomic number में हॉरिजॉन्टल रोज में अरेंज करते हैं तो एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद जो भी एलिमेंट्स एक वर्टिकल कॉलम में आ रहे हैं, यानी जैसे हाइड्रोजन के बाद हीलियम है, उसके बाद lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, nitrogen, oxygen, fluorine and neon आ गया। उसके बाद सोडियम आ गया। तो यानी अब यहाँ पर ये जो सोडियम है, ये लिथियम है, ये क्या आ रहे हैं, एक ही हॉरिजॉन्टल एक ही वर्टिकल कॉलम में आ रहे हैं, एक ही ग्रुप में लाई कर रहे हैं एक फिक्स्ड इंटरवल के बाद। और ये क्या है, इनके इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर है, जैसे कि हाइड्रोजन का 1 है, हीलियम का 2 है, फिर लिथियम का 3 है, बेरिलियम का 4 है, फिर बोरोन का 5 है, फिर कार्बन है, फिर नाइट्रोजन है। तो इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर पे जब हम एलिमेंट्स को अरेंज कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल रोज में, तो एक फिक्स इंटरवल के बाद प्रॉपर्टीज क्या हो रही है एलिमेंट्स की, सिमिलर हो रही है। और किन की प्रॉपर्टी सिमिलर हो रही है, वो एलिमेंट्स जो कि एक ही वर्टिकल कॉलम में अरेंज हो रहे हैं। अब ऐसा क्यों होता है, क्यों ये केमिकल प्रॉपर्टी सेम होती है, ठीक है। अब देखो जो एलिमेंट्स होते हैं, एलिमेंट्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो किस पे डिपेंड करती है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन या हम कह लो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पे, ये ज्यादा अच्छा टर्म है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करती है। यानी कि एलिमेंट्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो सिमिलर क्यों होती है, वो मैं उसका रीजन बता रही हूँ कि जो एलिमेंट्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज हो रही है होती हैं वो डिपेंड करती हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करती हैं, ठीक है। अब होता क्या है, अब होता क्या है, कैसे एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टीज वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की वजह से सेम होती है, तो इसको अभी भूल जाओ। यहाँ पर देखो मैंने क्या किया है कि मैंने ये जो पीरियड है, पीरियड 2 और ये जो पीरियड 3 है, इसको उठा के मैंने यहाँ पर बना लिया है, लिथियम और सोडियम वाला पीरियड, ठीक है। ये पीरियड 1 है, ये 2 है और ये 3 है। तो लिथियम से लेकर नियॉन तक, ठीक है, और सोडियम से लेकर आर्गन तक। मैंने बीच में ये जो 3 से लेकर जो 12 वाले एलिमेंट्स है इनको नहीं इंक्लूड किया, क्यों? क्योंकि ये आपके सिलेबस में नहीं है। अब हमें पता है कि जो एलिमेंट्स है उनके एटॉमिक नंबर इंक्रीज कर रहे हैं। जैसे लिथियम का क्या है, एटॉमिक नंबर 3 है, 3 है, बेरिलियम का क्या है, 4 है, बोरोन का 5, कार्बन का 6, नाइट्रोजन 7, ऑक्सीजन का 8, फ्लोरीन का 9 और ठीक है नियॉन का क्या है, 10 है। तो जब हम हॉरिजॉन्टल रोज में अक्रॉस the period जा रहे हैं, लेफ्ट से राइट जा रहे हैं, तो एटॉमिक नंबर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अगर एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है तो अगर हम उनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो आप देख सकते हो लिथियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगी, 2 1, बेरिलियम की 2 2, बोरोन की 2 3, फिर 2 4, 2 5, 2 6, फिर 2 7 और 2 8। तो आप देख सकते हो कि जैसे आप अक्रॉस the period जा रहे हो तो शेल तो क्या है, सेम रह रहे, के और एल शेल ही यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उस शेल में, ये जो आउटर मोस्ट शेल है इसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। और एक फिक्स इंटरवल के बाद अब हमारे पास सोडियम आ गया, सोडियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आ गई, 2 8 1 आ गई। फिर मैग्नीशियम की क्या आ गई, 2 8 2, 2 8 2 आ गई। तो अब आप देख सकते हो कि जैसे कि ये जो लिथियम है और ये जो सोडियम है, ठीक है, एक फिक्स इंटरवल के बाद क्या हो रहा है कि अब सोडियम और लिथियम एक ग्रुप 1 के एलिमेंट्स हैं, ग्रुप 1 के एलिमेंट्स है, और आप देख सकते हो कि इनका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, सेम है। लिथियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी 1 है और सोडियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी क्या है, 1 है। बेशक शेल बढ़ रहे हैं, जैसे आप डाउन the group जा रहे हैं तो शेल क्या हो रही है, इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। सिमिलरली अगर हम बेरिलियम और मैग्नीशियम में देखें तो बेरिलियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी 2 है और मैग्नीशियम का वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी क्या है, 2 है। उस तरह बोरोन और एल्यूमिनियम का देखें तो बोरोन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 3 है और एल्यूमिनियम क्या भी 3 है। तो सारे ही जो भी एलिमेंट्स जो एक ग्रुप के अंदर अरेंज है उनके जो आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जिनको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं, सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसीलिए एक ही ग्रुप में जो भी एलिमेंट्स होते हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होती है, सिमिलर होती है। ठीक है, तो अगर हम एलिमेंट्स को हॉरिजॉन्टल रोज में इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर में अरेंज करते हैं तो शेल तो जैसे हम अक्रॉस the period जाते हैं एटॉमिक नंबर बढ़ता है, हमारा शेल तो सेम रहेगा अक्रॉस the period, सिर्फ आउटर मोस्ट शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जाएंगे। लेकिन एक फिक्स इंटरवल के बाद क्या होगा, जो एलिमेंट एक ही ग्रुप में आ रहे हैं या एक ही वर्टिकल कॉलम में आ रहे हैं उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, उन सबके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, सिमिलर होंगे। इसीलिए उन सब एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टीज भी क्या होंगी, सिमिलर होंगी। तो यही रीजन होता है कि एक ग्रुप जो सिमिलर ग्रुप है, जैसे ग्रुप 1 है, ग्रुप 1 एलिमेंट है या ग्रुप 2 एलिमेंट्स है, इन सब की केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है, ग्रुप 1 के सारे एलिमेंट्स की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, ग्रुप 2 के जो एलिमेंट्स है उनकी क्या है, केमिकल प्रॉपर्टी सेम है। क्यों? क्योंकि जो ग्रुप 1 के एलिमेंट्स है उन सबके ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 1 है। ग्रुप 2 है उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 2 है। ग्रुप जो ये जो 13 ग्रुप है जो कि बोरोन एल्यूमिनियम है, इनके outer most electron valence electron 3 है, तो इन सबकी प्रॉपर्टीज क्या है, सेम है। ठीक है, तो केमिकल प्रॉपर्टीज क्यों सेम होती है सारे एलिमेंट्स की जो एक ही ग्रुप के होते हैं, क्यों? क्योंकि उनके सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, अब एक चीज हमने देखी कि ये जो ग्रुप, ये जो 1 है और ये जो ग्रुप 2 है, ठीक है, ग्रुप 1 और ग्रुप 2 इनको हम नॉर्मल मेटल्स कहते हैं और इन एलिमेंट्स को हम क्या कहते हैं, एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। ठीक है, इनको हम क्या कहते हैं, एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। जो 1 है और 2 ग्रुप है, 1 ग्रुप और 2 ग्रुप्स हैं, ये मेटल्स होते हैं, नॉर्मल मेटल्स, इनको हम एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। ठीक है, ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक जो होते हैं वो पी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। यहाँ पर हमको नॉन मेटल्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये पी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं।
जो ग्रुप 3 है, ग्रुप 3 से ग्रुप 12 तक, यानी ये वाले ग्रुप 3 से ग्रुप 12 तक, जो कि हम हमारे क्लास 10th के सिलेबस में नहीं है, इनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं या फिर हम इनको डी ब्लॉक एलिमेंट्स भी कहते हैं। ठीक है, इनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं। ठीक है, उसके बाद ये जो नीचे दो आपको जो सीरीज दिख रही हैं, जिसमें पहली सीरीज का नाम आता है लेंथेनाइड सीरीज और सेकंड का आता है एक्टिनाइड सीरीज। इनके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी। इन एलिमेंट्स को हम कहते हैं एफ ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। ठीक है, तो जो ग्रुप 1 है और ग्रुप 2 है, इनको हम क्या कहते हैं, एस ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। ग्रुप 13 से ग्रुप 18 तक पी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। ग्रुप 3 से ग्रुप 12 तक डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, जिनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं। और ये जो दो सीरीज अलग से लगी हुई हैं, lanthanide series and actinide series, इनको हम एफ ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। ओके, अब देखो कि जब हम ये हमारा modern Periodic table है, तो हमने कहा कि जो ग्रुप 1 और ग्रुप 2 के जो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, जब हम अक्रॉस the period जाते हैं, यानी जब हम लेफ्ट से लेकर राइट तक जाते हैं, तो क्या होते हैं, पहले हमको मेटल्स मिलते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम अक्रॉस the period आगे बढ़ते जाते हैं टुवर्ड्स राइट हैंड साइड, तो हमें क्या मिलने लग जाते हैं, नॉन मेटल्स मिलने लग जाते हैं। ठीक है, ठीक है, तो यानी एक चीज और, यहाँ पर जो शेडेड पार्ट में आपको एलिमेंट्स दिख रहे हैं, यानी जैसे ग्रुप 13 में जो हमें बोरोन है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ठीक है, एंटीमनी एंड टेलीरियम, ठीक है, ये जो शेडिंग पार्ट के एलिमेंट्स है, इनको हम मेटेलॉइड्स कहते हैं। क्या कहते हैं हम इनको? इनको हम मेटेलॉइड्स कहते हैं। मेटेलॉइड्स क्या होते हैं? मेटेलॉइड्स वो एलिमेंट्स होते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज मेटल और नॉन मेटल दोनों से मिलती हैं। ठीक है, तो जो मेटलॉइड्स होते हैं उनके लेफ्ट हैंड साइड में हमको मेटल्स मिलते हैं और मेटलॉइड्स के राइट हैंड साइड में हमको क्या मिलते हैं, नॉन मेटल्स मिलते हैं। तभी हम जब अक्रॉस the period जाते हैं तो क्या होते हैं, मेटल्स से हमें क्या मिलने लग जाते हैं, नॉन मेटल्स मिलने लग जाते हैं। ठीक है, और ये जो शेडेड पार्ट हमने देखा ये क्या होते हैं, मेटलॉइड्स होते हैं। इनकी प्रॉपर्टीज मेटल्स और नॉन मेटल्स दोनों से मिलती है। ठीक है, अब जो ग्रुप 18 है, जो आपको लास्ट ग्रुप दिख रहा है, जिसमें हीलियम है, नियॉन है, argon, krypton, xenon and radon है, इनको हम क्या कहते हैं, नोबल गैसेस कहते हैं। ठीक है, तो जो ग्रुप 18 है उनको क्या कहा जाता है, नोबल गैसेस कहा जाता है। इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है उनके जो ऑक्टेट के अंदर वो क्या होता है, स्टेबल होता है। लास्ट जो आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, तो इन्होंने अपनी स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या कर ली है, अचीव कर ली है। ये ग्रुप 18 को हम क्या कहते हैं, नोबल गैसेस कहते हैं। जो ग्रुप 17 है वो क्या आते हैं, हेलोजन्स आते हैं।
ठीक है, अगर हम ग्रुप 1 से लेकर 17 तक जाएं तो ये क्या है, ये नॉर्मल एलिमेंट्स हैं। आपको इन एलिमेंट्स का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं दिखेगा। लेकिन जो हमने कहा कि जो ग्रुप 18 के एलिमेंट्स है, जो नोबल गैसेस है, उनका ऑक्टेट क्या होता है, कंप्लीटली फिल्ड होता है। ठीक है, तो अगर आप एक्सट्रीम लेफ्ट में देखें, एक्सट्रीम लेफ्ट क्या है, ग्रुप 1 है। ग्रुप 1 क्या है, एक्सट्रीम लेफ्ट है। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, 2 8 1 होगी, यानी इसके आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन दिखेगा। लेकिन अगर हम एक्सट्रीम राइट में चले जाएं, एक्सट्रीम राइट में क्या है, ग्रुप 18 है, इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो 2 8 8 8, यानी इसके आउटर मोस्ट शेल में हमें कितने इलेक्ट्रॉन्स दिखेंगे, 8 इलेक्ट्रॉन्स देखेंगे। तो इनकी highly stable, completely stable electronic configuration होती है। ठीक है, और इनसे पहले, नोबल गैसेस से पहले हमें इनकम्प्लीट शेल्स देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब जो ये अरेंजमेंट हो रहे थे, ठीक है, जैसे हाइड्रोजन हो गया, फिर हीलियम, फिर लिथियम, बेरिलियम। अच्छा, एक चीज और, नोबल गैसेस में अगर जो नियॉन होता है, neon, argon, krypton, xenon, radon, इनके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। लेकिन एक्सेप्शन है कि ये जो हीलियम है, जिसको नोबल गैसेस में सबसे टॉप पोजीशन दी गई है, ये डुप्लेट होता है। इसके आउटर मोस्ट शेल में क्या होते हैं, सिर्फ 2 ही इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी इसके अंदर सिर्फ के शेल ही क्या होता है, इन्वॉल्व होता है। ठीक है, तो नोबल गैसेस का ऑक्टेट कंप्लीट होता है, लेकिन हीलियम का क्या होता है, डुप्लेट कंप्लीट होता है। ठीक है, अब जब ये अरेंजमेंट चल रहा था, हम इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर में अरेंज कर रहे थे, तो जब हम यहाँ पहुंचे, 57th element पे पहुंचे that is lanthanum. ठीक है, उस लैंथेनम के बाद जितने भी आगे 14 एलिमेंट्स आए, जैसे कि ये सीजियम से शुरू हो जाते हैं, ठीक है, उनकी प्रॉपर्टीज लैंथेनम जैसी थी। और उसके बाद एक्टीनियम, इसके बाद ये जो थोरियम वाली लाइन आती है, जो थोरियम से आगे 14 एलिमेंट्स आते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज एक्टीनियम के जैसी थी। अब लॉ जो था वो क्या था कि हमें जो सिमिलर एलिमेंट्स है, जिनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज है, वो एक ही वर्टिकल कॉलम में आनी चाहिए। तो अगर हम इन 14 एलिमेंट्स को इस तरीके से वर्टिकल कॉलम में अरेंज कर दे कि इसमें ग्रुप 3 के अंदर अगर हम इस तरीके से अरेंज कर दे, तो हमारा Periodic table बहुत कॉम्प्लेक्स दिखेगा, वो एक ही पेज पर अकोमोडेट नहीं हो पाएगा। इसीलिए हमने क्या करा कि ये जो बाकी 14 एलिमेंट्स थे इनको उठा के हमने अलग सीरीज बना दी, Lanthanide series and actinide series. Lanthanide series नाम इसीलिए पड़ा क्यों? क्योंकि लैंथेनाइड सीरीज का जो पहला एलिमेंट था वो लैंथेनम था। एक्टिनाइड सीरीज नाम इसलिए पड़ा क्यों? क्योंकि इसका पहला जो एलिमेंट था वो एक्टीनियम था। ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई। तो ये जो था हमारा क्या था, modern Periodic table था। तो ये जस्ट इसका हमने ओवरऑल स्ट्रक्चर पढ़ लिया कि Periodic table कैसा दिखता है। ठीक है, तो अब हमें हमें क्लास 10th के जो सिलेबस में हमें S block elements, P block elements देखने, F block elements और ये जो D block elements जो होते हैं ये हमारे कोर्स में नहीं है। और हमको ये एलिमेंट्स कहाँ तक स्टडी करने हैं, हमें ये एलिमेंट्स कैल्शियम तक स्टडी करने हैं जिसका एटॉमिक नंबर 20 है। ठीक है, तो इसे देखते हैं। ओके, तो अब जो हमें क्लास 10th में जितने एलिमेंट स्टडी करने हैं वो हमें कैल्शियम तक स्टडी करना है, यानी हमें क्या क्या स्टडी करना है, ग्रुप 1 और ग्रुप 2। ग्रुप 1 और ग्रुप 2 में आते हैं हमें कैल्शियम तक स्टडी करना है। फिर हमने जितने भी ट्रांजिशन एलिमेंट्स थे ग्रुप 3 से 12 तक उनको हटा दिया, जो कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स है, एफ ब्लॉक एलिमेंट्स भी हमें स्टडी नहीं करने। फिर हमें 13 से लेकर ये क्या है 18th group के एलिमेंट्स है। तो देख लो, पहला ये ग्रुप 1 आता है, फिर ग्रुप 2 आ जाता है, फिर 13, 14, 15, 16, 17 और फिर ये 18th group है। ठीक है, तो ये वर्टिकल कॉलम्स में क्या है, ग्रुप है। और ये जो हॉरिजॉन्टल रोज है, ये first period, second period, third period and fourth period. Horizontal rows में क्या है, पीरियड्स हैं। तो एक बार एलिमेंट्स के नाम देख लेते हैं। हाइड्रोजन आता है इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर में, hydrogen atomic number 1, helium atomic number 2, फिर लिथियम एटॉमिक नंबर 3, फिर beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine and neon. उसके बाद sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine and argon. उसके बाद पोटेशियम एंड कैल्शियम। तो हमारे क्लास 10th में इतने ही एलिमेंट्स हैं। ठीक है, ग्रुप 18 वाले एलिमेंट्स हमने बता दिए, नोबल गैसेस कहते हैं। इनका ऑक्टेट क्या होता है, 2 8 8 2। इनके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, तो नियॉन से लेकर जो बाकी जैसे आर्गन तक ही हमने पढ़ना है, नियॉन एंड आर्गन आप देख सकते हो इनके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स है, तो इनका ऑक्टेट कंप्लीट है। लेकिन जो हीलियम होता है उसका डुप्लेट कंप्लीट होता है। 17th वाले जो उनको हम हेलोजन्स कहते हैं, फर्स्ट आ गया हाइड्रोजन वाले, जो ये जो फर्स्ट एंड 2 है इनको नॉर्मल एलिमेंट्स कहते हैं। मतलब ये फर्स्ट से लेकर जो 17 तक है ये क्या है, ये नॉर्मल एलिमेंट्स है। ठीक है, इनका जो शेल होता है इनकम्प्लीट शेल होता है, जो प्रॉपर जो पूरा ऑक्टेट इनका कंप्लीट नहीं होता। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने इनकी लिखी हुई है, तो आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से देखें तो ये जो ग्रुप 1 है यानी hydrogen, lithium, sodium and potassium, इन सबके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है इन सबका 1 है, इन सबके पास 1 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, इसलिए इनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज है। फिर ये जो ग्रुप 2 में बेरिलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम आ रहे हैं, इनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, 2 है। ठीक है, उसके बाद ये जो बोरोन है, एल्यूमिनियम है, ग्रुप 13, इनका वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 14th group आता है, इनका वैलेंस इलेक्ट्रॉन 4 है। 15th group का वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है, 5 है। 16th group के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन 6 है। 17 के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन 7 है और जो 18th group है इनके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक है, ओके, इस Periodic table के अंदर भी हम पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन के बारे में बात करेंगे। अब देखो जो हाइड्रोजन होता है, ठीक है, इसको ग्रुप 1 के अंदर डाला गया है। वो इसलिए डाला गया है क्यों? क्योंकि जैसे ग्रुप 1 के एलिमेंट्स में जो होते हैं, आप डाउन the group आ रहे हैं तो शेल इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स क्या है, सबके सेम है, 1 है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो हमारा जो हाइड्रोजन होता है उसके पास भी क्या होता है, उसके पास इलेक्ट्रॉन कितना है, उसके पास भी 1 ही इलेक्ट्रॉन है, इसलिए हमने उसे ग्रुप 1 में प्लेस कर दिया। लेकिन जो साइज होता है हाइड्रोजन का वो क्या होता है, हाइड्रोजन का साइज बहुत ज्यादा छोटा होता है, इसीलिए उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, बाकी एलिमेंट्स के साथ सिमिलर नहीं होती। उसको ग्रुप 1 में डाला गया बस इसीलिए, क्यों? क्योंकि उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन है और बाकी सारे एलिमेंट्स के पास भी एक ही आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। लेकिन हाइड्रोजन का साइज क्या है, बहुत ज्यादा छोटा है, इसी वजह से हाइड्रोजन की प्रॉपर्टीज बाकी एलिमेंट से नहीं मिलती। इसलिए जब भी हम ग्रुप 1 एलिमेंट्स की बात करते हैं तो उसके अंदर हम हाइड्रोजन को इंक्लूड नहीं करते, हम हाइड्रोजन को टॉप पे रखते हैं, उसको एक स्पेशल एलिमेंट हमने माना गया जो एक अलोन एलिमेंट है, ठीक है। तो modern Periodic table, अब ये जो, और एक चीज, हाँ, modern Periodic table जैसे जो उसकी फंडामेंटल जो प्रॉपर्टी थी कि जो हमारा modern Periodic table है वो एटॉमिक नंबर के ऊपर बेस्ड आउट है, ठीक है, ये moseley ने दिया था। लेकिन ये जो modern Periodic table था ये किन्होंने कंस्ट्रक्ट किया था, ये बोहर्स ने कंस्ट्रक्ट किया था। इसलिए अगर क्वेश्चन आता है कि किसने modern Periodic table को डिस्कवर किया है, तो कई जगह moseley लिखा जाता है, कई जगह बोहर लिखा जाता है, लेकिन दोनों का ही इक्वल कॉन्ट्रीब्यूशन है। Modern Periodic table या long form of periodic table Moseley या फिर बोहर्स ने दिया था। तो ये जनरल एक इंट्रोडक्शन हो गई modern Periodic table की। नेक्स्ट क्लास में हम इनकी प्रॉपर्टीज की, कैसे इनकी प्रॉपर्टीज के अंदर वेरिएशंस आती हैं जब हम अक्रॉस the period या अक्रॉस या डाउन the group जाते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो ये वीडियो तो आप इसे जरूर लाइक करें एंड subscribe करें। Thanks for watching.